इस वीडियो में हम देखेंगे इंग्लिश Vocabulary का एक पार्ट जिसमें हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ Phobias की। SSC के एग्जाम्स में फोबिया से रिलेटेड बहुत सारे Vocabulary पूछे जाते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के रूप में या फिर सिनोनिम या एंटोनिम के रूप में। तो Phobias अगर आप सारे जानते रहेंगे कि इसको क्या कहते हैं तो बहुत आसान होगा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपको टिक करना, बहुत आसानी से आप कर पाएंगे और डिफरेंट तरह के जो Phobias हैं क्या किसमें असमानता है वो भी आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को ताकि आप अच्छे से समझ सकें और पूरी चीज़ें आसानी से ग्रैप्स कर सकें और आपको ये हमेशा के लिए याद रहेगा। चित्र के माध्यम से मैंने यहाँ पे बताने का प्रयास किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
पहला सेंटेंस है एक्रोफोबिया। एक्रोफोबिया का इंग्लिश में यहाँ पे मीनिंग लिखी हुई एक्सट्रीम और इरेशनल फियर ऑफ हाइट्स। मतलब क्या होगा हिंदी में इसका ऊंचाई का डर। अगर किसी भी पर्सन को ऊंचाई का डर है, जैसे आप देखते होंगे आपके कई सारे दोस्त होते होंगे, आपके परिवार के भी मेंबर्स होते होंगे, जिनको अगर आप ऊपर ले जाइए छत पे और उनको नीचे देखने को कहिए तो उनके मन में एक अजीब सा डर होता है, वो नीचे नहीं देख पाते हैं। तो ऐसे पर्सन्स के लिए यूज़ होता है एक्रोफोबिया। चित्र से भी आप देख के समझ सकते हैं और I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। याद करने का सबसे अच्छा तरीका यही होगा कि यहाँ पे जितने भी वर्ड मैं बोलूँगा वो सारे के सारे लाइव एग्जाम्पल आपके आसपास आपको ज़रूर मिलेंगे। तो आप हर एक पर्सन के साथ उन टर्म्स को रिलेट कर लीजिएगा, जिससे आपको हमेशा के लिए ये सारे शब्द याद हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए क्या है एगोराफोबिया। एगोराफोबिया का मतलब क्या होता है कि ओपन स्पेस में अगर आप हैं, किसी खुली जगह पे हैं, तो कुछ लोगों को खुली जगह में होने का बहुत ज़्यादा डर लगता है, तो ऐसे लोगों के लिए यूज़ होता है agoraphobia, a morbid fear of open spaces. ठीक है, मतलब खुली जगह पे अगर आप हैं और आपको डर लगता है खुली जगह पे होने का, चारों तरफ से सब कुछ खुला खुला सा है, तो कुछ लोगों को डर लगता है उससे भी, तो वो ऐसे पर्सनस के लिए क्या यूज होता है एगोराफोबिया। नेक्स्ट यूज देखते हैं क्या है एल्गोफोबिया। अब देखिए यहाँ पे फोबिया का मीनिंग मैं आपको बता दूं, जहाँ भी फोबिया आपका जुड़ा होगा, फोबिया का मतलब क्या होता है डर। ठीक है, किसी भी तरह का डर या ऐसी फीलिंग जिससे आपका जो एक्साइटमेंट का लेवल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, जब वो कंडीशन आए या वो परिस्थिति आती है तो उसके लिए यूज किया जाता है फोबिया शब्द का इस्तेमाल। एल्गोफोबिया का मतलब क्या होता है a morbid fear of pain, कि अगर आपको अपने शरीर में होने वाले किसी भी तरह के दर्द से डर लगता है कि ऐसा ना हो कि कुछ दर्द होने लगे, या जैसे यहाँ पे स्टिचेस के लिए साइन दिखाया गया है कि आपको उससे डर लगे, ठीक है, किसी भी तरह का वो पेन हो सकता है इंटरनल और एक्सटर्नल, तो ऐसे लोगों के लिए यूज किया जाता है एल्गोफोबिया। नेक्स्ट बात करते हैं अब इसको पढ़ेंगे एंग्लोमेनिया। मेनिया शब्द का मतलब क्या होता है? फोबिया का मतलब जैसे डर होता है, मेनिया का मतलब क्या होता है समझ लीजिए, ये एक तरह की लत है या आप इसे कुछ लोग पागलपन भी कहते हैं। जब आप कुछ काम रिपीटेडली करते हैं या एक ही चीज़ के पीछे जुनूनी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो मैनिया शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो एंग्लोफोबिया का मतलब क्या है? An excessive enthusiasm for all things English. जब जो इंग्लिश यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर मैं प्योरली बात करूँ तो जो ब्रिटिश कस्टम्स हैं या जो ब्रिटिश हैबिट्स हैं, रीति रिवाज हैं जो ब्रिटेन के या ब्रिटिश अंग्रेजों जैसे जो रीति रिवाज है जो उनके पीछे ही पड़े रहते हैं कि उन्हें भी वैसा ही फॉलो करना है जैसे अंग्रेज लोग करते हैं, ब्रिटिश लोग करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए यूज किया जाता है एंग्लोमेनिया। ठीक है, यहाँ पर चित्र देख के आप आसानी से समझ सकते हैं इसका मतलब क्या मैं कहना चाह रहा हूँ। नेक्स्ट देखिए बिब्लोमेनिया। बिब्लोमेनिया का मतलब क्या होता है? मेनिया शब्द जुड़ा हुआ है यहाँ पे, मेनिया का मतलब डर नहीं होता है, मैं आपको पहले ही बता दूं। तो बिब्लोमेनिया का मतलब क्या होगा कि यहाँ पे जैसे इंग्लिश में मीनिंग है preoccupation with the acquisition and possession of books. जब आपको बुक्स कलेक्ट करने या आपको ऐसा लगता हो कि आपके पास आसपास खूब सारी बुक्स ही बुक्स होनी चाहिए, तो ऐसा जो एक आपका जो पागलपन है या जुनून है कह लूँ, तो इसको कहा जाता है बिब्लोमेनिया। आप इसे कह पुस्तकों से बहुत ज़्यादा प्यार भी कह सकते हैं। वैसे पुस्तकों का जो प्रेमी होता है उसको तो हम बिब्लोफाइल कहते हैं, उसके लिए ये शब्द तो सेम ही रहता है, इसके बाद आपका जुड़ जाता है बिब्लोफाइल, मैंने पिछली वीडियोज़ में बताया हुआ है। ठीक है, और अगर पुस्तकों से जो घृणा करता है उसके लिए क्या यूज़ करते हैं? बिब्लोफोब, ये शब्द का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तक की मीनिंग सेम रहती है। और बिब्लोमेनिया का मतलब जिसको बुक्स के कलेक्शन करने का शौक हो या उसको ये शौक हो कि आसपास उसके खूब ढेर सारी बुक्स वगैरह होनी चाहिए। चित्र देख के आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्लस्टरोफोबिया। क्लस्टरोफोबिया अब आ गया। फोबिया का मतलब क्या होगा? किसी भी तरह का ये डर दिखाएगा आपको। तो क्लस्टरोफोबिया का मतलब क्या होता है? A morbid fear of being closed in a confined space. कि जब पर्सन्स, कुछ पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनको अगर आप छोटी जगह में किसी ले जाइए, जैसे अगर आप उनको चार बाई चार के रूम में ले जाइए या अगर किसी ऐसे रूम में ले जाइए जिसकी छत बहुत नीची हो, तो उनको बहुत जल्दी ऐसे घुटन सी महसूस होने लगती है। उनको लगता है कि कैसे वो जल्दी से जल्दी उससे बाहर निकलें, कुछ अजीब सी उनकी फीलिंग्स हो जाती हैं, एक तरीके का कह लीजिए डर भी उत्पन्न होता है। तो छोटी जगह में या क्लोज्ड स्पेस में होने का जो डर होता है उसे कहते हैं क्लस्ट्रोफोबिया। आपके आसपास कुछ लोग ऐसे मिल जाएंगे आपको जो बंद जगहों पे या ऐसे जो कम जहाँ पे स्थान है वहाँ पे ना तो रुक सकते हैं ना थोड़ी देर बैठ सकते हैं, तो ऐसे इंसानों के लिए यूज किया जाता है क्लस्ट्रोफोबिया। लिखा हुआ है डिप्सोमेनिया। डिप्सोमेनिया का मतलब क्या हो गया कि an intense persistent desire to drink alcoholic beverage to excess. चित्र देख के भी आप समझ सकते होंगे, देवदास वाली जो आपकी ये फ़ोटो मैंने लगाई हुई है शाहरुख खान से। शाहरुख खान से मेरी कोई ऐसी दुश्मनी नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए ऐसा लगाया गया है ताकि आप सिचुएशन को समझ सकें। डिप्सोमेनिया का मतलब क्या होगा कि ऐसे लोग जिनको अल्कोहलिक ड्रिंक बहुत अधिक मात्रा में पीने की आदत पड़ गई हो या उनका जुनून हो, मतलब छोटे मोटे अल्कोहलिक ड्रिंक अगर वो थोड़ा बहुत पी लेंगे तो उनसे उनका मन नहीं भरता जब तक वो बहुत ही एक्सेस मात्रा में नहीं ग्रहण कर लेते हैं अल्कोहलिक ड्रिंक्स को, ठीक है। तो ऐसे लोगों के लिए यूज किया जाता है डिप्सोमेनिया। नेक्स्ट वर्ड, वर्ड देखते हैं हीमोफीलियाक। अब यहाँ पे हीमोफीलियाक लिखा हुआ है, सी एक एक्स्ट्रा में जुड़ा हुआ है, तो अगर किसी भी शब्द के आखिरी में सी जुड़ जाए, मतलब यहाँ पे ऐसे आ जाए, जैसे मैं हमने पिछले वर्ड देखे थे बिब्लोमेनिया, बिब्लोमेनियाक अगर हो जाएगा तो वो जब सी जुड़ेगा आखिरी में शब्दों के तो वो उस पर्सन के बारे में बात करेगा। अभी तो वो उस टर्म के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे अगर मैं केवल यहीं तक पढ़ूं, सी को हटा दूं, क्या पढ़ूं, हीमोफीलिया। हीमोफीलिया का मतलब क्या होता है, ऐसे लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिनके अगर थोड़ा सा कट हो जाए और खून बहना उनका बंद ना हो, ठीक है। जैसे नॉर्मल इंसानों में क्या आता है, अगर आपको थोड़ा सा कट हो जाता है, थोड़ा सा खून बहता है थोड़ी देर के लिए, उसके बाद खून अप-, अपने आप ही बहना उसका बंद हो जाता है। लेकिन जो हीमोफीलिया से ग्रसित लोग होते हैं, एक तरह की बीमारी है, जो हीमोफीलिया से ग्रसित लोग होते हैं उनका जो खून है वो रुकता नहीं है। एक बार कट हो गया तो उसका रुकना बहुत ही मुश्किल है, खून का वो बहता ही जाएगा, चाहे थोड़ी मात्रा हो चाहे अधिक मात्रा हो। तो हीमोफीलिया का आ गया मतलब ये उस पर्सन के लिए होगा बीमारी से जो ग्रसित है, ठीक है। तो someone who has haemophilia and is subject to uncontrollable bleeding, कि उस पर्सन के लिए होगा जिसको हीमोफीलिया है और उसको क्या हो रही है, अनकंट्रोलेबल ब्लीडिंग से वो ग्रसित है, कि उसे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं उसकी ब्लीडिंग को। ऐसा नहीं कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही मुश्किल होता है आम आदमियों की तुलना में। नेक्स्ट बात करते हैं हाइड्रोफोबिया। हाइड्रो का मतलब आप सब जानते ही होंगे, हमने पढ़ा हुआ है, जीके में भी हम पढ़ते हैं हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं, हाइड्रो पावर प्लांट्स। तो हाइड्रो का मतलब क्या होता है, पानी, ठीक है। जहाँ भी हाइड्रो मिलेगा आपको क्या समझना है उसको, पानी, जल, जल से रिलेटेड ये शब्द है। तो हाइड्रोफोबिया का मतलब क्या होगा, जिसको पानी का डर हो, जो पानी से डरता हो। अब पानी से डरने का मतलब क्या हो सकता है कि जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे आप उनको किसी नदी के किनारे या तालाब के किनारे खड़े किए तो उनको डर लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं इसमें गिर जाऊं, मैं बच नहीं सकते हैं, ठीक है। तो ये जो एक डर होता है पानी से रिलेटेड, इसे कहते हैं a morbid fear of water या हाइड्रोफोबिया। नेक्स्ट बात करते हैं क्लेप्टोमेनियाक। अब यहाँ पे फिर से यहाँ पे सी जुड़ गया, मतलब ये उस पर्सन के बारे में बात कर रहा है जिसको क्लेप्टोमेनिया है। तो अगर मैं क्लेप्टोमेनिया की बात करूं कि क्लेप्टोमेनिया क्या होता है, तो क्लेप्टोमेनिया कहते हैं कि ऐसे समझ लीजिए पागलपन या जुनून को कहेंगे। अगर वो किसी को है मतलब वो पर्सन चाहे या ना चाहे उसके अंदर कुछ ना कुछ चुराने की हैबिट होती है, ठीक है। वो कहीं भी बैठा रहेगा वहाँ से कुछ ना कुछ सामान वो उठा लेगा। ऐसा इसलिए नहीं होगा कि वो उसे कुछ बेचेगा या उससे फ़ायदा उठाएगा, यही उसका प्रोफेशन है चोरी करने का, ऐसा कुछ नहीं है। उसके अंदर क्या है कि जिसे वो रोक नहीं सकता, अनकंट्रोलेबल डिज़ायर होती है कुछ ना कुछ चुराते रहने की, कहीं भी बैठा होगा वो चुरा लेगा, ठीक है। तो क्लेप्टोमेनिया क्या होगा? ऐसा पर्सन जो ये काम करता हो, someone with irrational urge to steal. जैसे यहाँ पे चित्र में दिखाया गया है कि लेडी हैं जो बैठी हुई रेस्टोरेंट में खाना खा रही हैं और वहाँ पे जो ग्लास है वो खाना खा रही हैं, रेस्टोरेंट में बैठी हैं खाना खा रही हैं, लेकिन जो ग्लास है वो अपने बैग में डाल रही हैं। तो इनका ऐसा नहीं है कि ग्लास को ले जाना है, इनको बेचना है या क्या करना है, हो भी सकता है कर दें, लेकिन इनके अंदर क्या है, क्लेप्टोमेनियाक हैं ये कि उनको कुछ ना कुछ उठाने की, अपने पास रखने की, चुराने की आदत सी है या जुनून सा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट शब्द है आपका मिगेलोमेनिया। इसका मतलब क्या होता है? A symptom of mental illness marked by delusion of greatness, wealth ETC. मतलब अगर आपके आसपास कुछ लोग ऐसे होते होंगे जिनको ऐसा लगता होगा कि वो बहुत ही ज़्यादा ग्रेट हैं, मतलब उनको ऐसा डिल्यूजन होता है कि वो जो सोच रहे हैं वो सबसे अलग है, सबसे महान है, इन टर्म्स ऑफ आप एजुकेशन कह लीजिए या वेल्थ या पैसे में कह लीजिए कि अपने से नीचे ही सबको समझते हैं, समझते हैं मुझसे बड़ा कोई और पर्सन नहीं है, जितने मेरे पास वेल्थ है, पैसा है, धन संपदा है, उससे बड़ा और कोई नहीं है, मेरे आसपास कोई टिक नहीं सकता है। तो ऐसे जो लोग होते हैं जो इस चीज़ से ग्रसित होते हैं उन्हें क्या कहेंगे हम? मिगेलोमेनियाक। और इस बीमारी को या इस जुनून को, पागलपन को क्या कहेंगे? मिगेलोमेनिया। आई होप आपको समझ में आया होगा। आप अपने आसपास के जो लोग होंगे इस तरह के, आप उनसे रिलेट कर सकते हैं इन सारे शब्दों को। तो आप जब उन पर्सन्स को भी देखेंगे तो आपको वो शब्द याद आते रहेंगे, तो इससे कभी भूलेगा नहीं। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा, लेप्डोफोबिया का मतलब होगा a morbid fear of snakes, जिसे सांपों से डर लगता है, ठीक है। अगर उसको सांप दिख जाए या सांप के बारे में बात भी होगी तो उसके मन में क्या होगा, फियर उत्पन्न हो जाएगा, डर उत्पन्न हो जाएगा। तो ऐसे लोगों के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, लेप्डोफोबिया। तो ये जो वर्ड है ये सिर्फ उन्हीं पर्सन्स के लिए होगा जिनको सांपों से डर है, ठीक है। कई लोग होते हैं कि अगर सांप बोला जाता है तो जितने भी इस तरह के आपके जानवर हैं, जैसे आपके छिपकली वगैरह हो गए, उन सबसे से रिलेट कर देते हैं। तो ऐसा नहीं है, जिनको केवल सांपों से डर होगा उसी के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं मोनोमेनिया। मोनोमेनिया का मतलब क्या है? A mania restricted to one thing और वन आइडिया। जब कोई भी लोग, कोई भी पर्सन की बात कह लूँ कि वो केवल एक आइडिया या किसी एक थिंग के पीछे ही क्या है, पागल है, ठीक है। अगर उसने सोच लिया है कि उसे कुछ काम करना है, अगर वो उस लायक नहीं है कि वो उस काम को कर सकता है, ठीक है, या वो वहाँ तक नहीं पहुँच सकता है, तब पर भी वो उसी के पीछे पागल रहेगा, या जिस तरीके से वो उस काम को कर रहा है वो उसी तरीके से ही वो काम करेगा। ना तो अपना तरीका बदलना चाहेगा, ना तो अपने गोल को चेंज करना चाहेगा। तो ऐसे लोगों के लिए यूज़ होता है मोनोमेनिया। वो एक ही चीज़ के पीछे पागल होते हैं या एक ही चीज़ के पीछे वो जुनूनी होते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं फोटोफोबिया। फोटोफोबिया का मतलब क्या है? Pain in the eye resulting from exposure to bright light. अब फोटोफोबिया का मतलब क्या है? जैसे बहुत सारे लोगों को ऐसा होता है कि अगर आप घर में बैठे रहिए, अचानक बाहर आपको निकलना पड़ जाए, बारह बज रहे हों, मई जून का महीना हो और दिल्ली की गर्मी हो, तो क्या होता है कि अचानक से आप जब बाहर निकलते हैं तो इतनी तेज़ की धूप होती है कि आपकी आंखों में पेन उत्पन्न होता है और सही से आप आंख भी नहीं खोल पाते हैं, ठीक है। तो इस तरह का जो डर होता है कि अभी आप बाहर निकलेंगे और ऐसा आपके साथ होगा, ऐसे लोगों को क्या कहते हैं? फोटोफोबिया से वो ग्रसित होते हैं या उनको फोटोफोबिया होता है। नेक्स्ट बात करते हैं पायरोमेनिया। पायरोमेनिया का मतलब क्या है? जैसे क्लेप्टोमेनिया था वैसे ही क्या है पायरोमेनिया, बस वहाँ पे क्या था, चुराने से संबंधित था। पायरो शब्द जुड़ गया मतलब आग से रिलेटेड होगा ये। पायरोमेनिया का मतलब क्या होगा? An uncontrollable desire to set fire to things. जब किसी ऐसे पर्सन के बारे में बात की जाए जिसे हर एक चीज़ में आग लगाने की आदत है, आग मतलब वो बातों वाला आग नहीं, सचमुच की आग लगाने की जिसको आदत है कि वो जहाँ भी बैठा रहेगा आसपास कुछ ना कुछ में आग लगाता रहेगा, उसे ये मतलब नहीं उससे क्या फ़ायदा है क्या नुकसान होना है, उसके दिमाग में एक सनक सी उत्पन्न होती रहेगी आग लगाने के लिए, तो उसे क्या कहेंगे हम? पायरोमेनिया, ठीक है। मेनिया जुड़ा है मतलब उसे लगाने की लत होगी या उसका वो जुनूनी होगा। नेक्स्ट वर्ड अगर आप देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है? पायरोफोबिया। अब फोबिया का मतलब फिर से वही क्या है कि डर है, ठीक है। पायरो का मतलब क्या? आग। फोबिया का मतलब क्या? डर। जिसे आग से डर लगता हो उसे क्या कहेंगे? पायरोफोबिया उसको हुआ है, ठीक है, या वो पायरोफोबिया से ग्रसित है। तो पायरोफोबिया जैसे आप देखते होंगे कुछ लोग होते होंगे जो आग से बहुत डरते हैं, ठीक है, छोटे छोटे चीज़ों से भी डरते होंगे। कहीं पे अगर आपने दिया भी जला के रखा है तो उसके आसपास ऐसे नहीं जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी आग मुझे ही पकड़ ले, ठीक है, मेरे कपड़ों कपड़े जल जाएं। तो ऐसे लोगों के लिए क्या बात करते हैं? पायरोफोबिया से वो ग्रसित हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है, जीनोफोबिया, ठीक है। जीनोफोबिया का मतलब क्या होता है? फियर ऑफ फॉरेनर्स और स्ट्रेंजर्स। जिन्हें अनजाने लोगों से डर लगता है बातचीत करने में, घुलने मिलने में, तो ऐसे लोगों को क्या कहते हैं कि उन्हें क्या है, जीनोफोबिया है। वो जल्दी लोगों से घुलते मिलते नहीं हैं। कुछ लोग क्या होते हैं, बहुत ही जॉली मूड के होते हैं, कोई भी नया भी आदमी मिलता है जिससे वो कभी नहीं मिले तो बहुत पाँच मिनट के अंदर ही वो एक दूसरे से घुल मिल जाते हैं। लेकिन ऐसे जो लोग होते हैं उन्हें क्या होता है, जो अजनबी लोग होते हैं उनसे बहुत डर होता है कि अगर कोई अजनबी पर्सन आके उनसे कुछ पूछता भी है तो बजाय कुछ बताने के उससे दूर ही भागेंगे, ठीक है। या कोई पर्सन बैठा हुआ है तो वो कोशिश करेंगे कि उससे जितना ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बना के बैठ सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बना के बैठें। तो ऐसे टर्म के लिए क्या यूज़ करते हैं हम शब्द? जीनोफोबिया।
तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपकी जो ssc की तैयारी है उसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.